तो दोस्तो आज है तारीक 4 फेव और आज के दिन हमें एक टाइटन के नमबर जो है तो वो रिलीज होते हुए देखने को मिल रहे हैं इसके साथ साथ और भी अच्छी अच्छी कमपणियों के हमें नमबर रिलीज होते हुए देखने को मिले हैं चाहे हम बात करें Prince Pipe के उसका मैंने एक separate वीडियो बना के दे दिया है उसमें strategy क्या रखनी है सारा सब कुछ detail में discuss किया हुआ है तो आज की इस वीडियो में definitely हम सबसे पहले Titan के बारे हम बात करेंगे उसके बाद हम यहाँ पे बात करेंगे Varun Privages Limited के quarter 3 के result के बारे में and फिर उसके बाद हम कुछ और companies के quarter 3 के result को summary wise जो है तो उसको हम discuss करेंगे आगे सबसे पहले हम इनके consolidated number को review कर लेते हैं total income की बात करें देख सकते हैं main यहाँ पे जो है तो revenue आप देख सकते हैं लगभग जो है तो सारी values चुकि हमें crores में दी हुई है यह पहले मैं आपको यह बता देना चाहता हूँ यह वाला जो quarter है December 2021 है यानि कि financial year 22 और यहाँ पे यह जो है तो यह हमारा पिछला quarter है यह यहाँ पे जो है तो December last year का quarter है यानि कि December 2020 2020 वाला तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस quarter में लगभग 10,000 करोड रुपे की earning हमें देखने को मिल रही है पिछले quarter की बात करें लगभग 7,000 करोड की earning थी और पिछले साल के December quarter की बात करें तो लगभग 7,000 करोड की earning हमें देखने को मिली थी revenue front पर तो यहाँ पे आप देख स और quarter on quarter दोनों ही basis पर अब अगर यहां पर हम exceptional item वगरा देखें तो कुछ आपको यहां पर extra देखने को नहीं मिलेगा यानि कि अगर हम यहां पर revenue में से जो है तो expense को minus कर दें तो यह हमारा निकल के आता है EBITDA यानि कि profit before interest and tax इसमें से interest or tax भी अगर minus कर दिया जाए तो आपको देखने को मिलेगा net profit जो की लगभग 1000 करोड के आसपास देखने को मिलता है पिछले साल 530 करोड के आसपास था यानि कि मान सकते हैं कि profit जो है almost two times हो गए है पिछले quarter की भी बात करें तो 641 था तो वहां से भी हमें एक अच्छी growth देखने को मिली है इसका सीधा impact जो है आपक देखने को मिले थे उसके अलावा अगर हम यहां पे segment wise बात करें तो यहां पे आप देख सकते हैं segment wise भी company ने बढ़ियां perform किया है almost हर segment में आपको revenue जो है बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे चाहे watches and variables की बात किया जाए सबसे ज़्यादा revenue jewelry से company generate करती है आप देख सकते हैं उस segment में भी हमें YOY और quarter on quarter basis पर growth देखने को मिली है आई वियर की बात करें तो वहां पे quarter on quarter basis पर थोड़ा number decline हुए है बट YOY basis पर number बढ़े हैं वहीं अगर हम अदर्स की बात करें जिसमें आपके जो हैं तो service के charges वगएरा भी होते हैं making charges वगएरा jewelry वगएरा में तो वहां पर आप देख सकते हैं कि दोनों ही front पर quarter on quarter YOY basis पर company ने growth दिखाई है यानि quarter on quarter company के number काफी शांदार है YOY बात करें तो वहां से भी number काफी शांदार हमें देखने को मिलते हैं चली अब देख लेते हैं कि market के estimates कैसे देखने को मिले हैं यह standalone numbers हैं आप देख सकते हैं 840 का profit जो पे इन्होंने estimates को बीट कर दिया है revenue front पे बात करें तो वहां पे भी marginally ही यहां पे इन्होंने estimates को beat किया है वहीं EBITDA की बात करें EBITDA के front पर यहां पे इन्होंने 19.4% से market का estimates को beat किया है और margin की बात करें तो वह भी आप देख सकते हैं लगभग 2% margin बढ़ते हुए देखने क को मिले हैं तो all and all यहां पे comprehensively टाइटन ने बहतरीन performance करके दिखाया है चार्ट पैटन पर बात करें तो फिलहाल consolidation mode पर हमें यह जो है तो टाइटन देखने को मिलता है current market price पर भी अगर आपने entry ली है या लेते हैं तो लगभग 2100 पर हमें देखने को मिलता है और इसके बाद अगर हम third support की बात करें तो वो लगभग जो है तो यहां पे आपको लगभग 1890 के आसपास देखने को मिलेगा तो आप इन तीन levels को चाहें तो ध्यान में रख सकते हैं further addition, SIP या accumulation के purpose से चलिए अब हम यहां पे बात कर लेते हैं वरुन privileges के एक ऐसी company जो यहां पे आपको ना सिर्फ इंडिया में बलकी मुर्को, Zimbabwe, यहां पे श्री लंका, नेपाल इधर भी company का जो है तो franchise आपको देखने को मिलेगा main इनका जो franchise है वो PepsiCo का यहां पे हमें देखने को मिलता है यानि किससे related products हो गए चाहे Pepsi हो गए, Mirinda हो गए, आपके Mountain Dew की बात करें तो कुछ ऐसे products हो गए, Tropicana की बात कर लीजे तो यह सारे जो products हैं इन्ही के ही portfolio में हमें देखने को मिलते हैं और definitely यहां पे अगर इन portfolio की बात करें तो यहां पे इस company की हमें monopoly देखने को मिलती है क्योंकि यह franchises सिर्फ हमें इन्ही के ही पास देखने को मिलता है, तो चलिए अब हम इनके भी एक बार quarter three के number को review कर लेते हैं, देखते हैं यह जो है तो यह आपका December 2021 है, यहां पे यह जो है तो यह आपका December 2020 है, यानि कि financial year 21 और यह हमारा previous quarter है September 2021, तो यानि कि quarter on quarter, year on year यहां पे हम comparison करने वाले हैं, सारी values आपको millions में देखने को मिलेंगी, करोड में भी इसको मैं convert करके आपको बता दूँगा, समझने में आसानी होगी, total income की बात करें तो 17,657 million रूपीज हमें देखने को मिलते हैं, यानि कि करोड में बात करें तो 17,655 करोड रूपीज हमें देखने को मिलते हैं इस quarter में, पिछले quarter के अगर हम बात करें, तो उसके comparison में लगभग 24,773 million रूपीज का revenue देखने को मिला था यानि कि यहाँ पे quarter on quarter decline है और यह देखे, surprising नहीं है, क्योंकि बताऊंगा मैं यह कि वो surprising नहीं है थोड़ी देर में, फिलहाल अगर हम year on year wise बात करें तो वहाँ पे हमें growth देखने को मिल रही है, 13,579 million रूपीज के revenue से बढ़के इनके 17,657 रूपीज हो चुके हैं, expenses की बात करें, तो expense भी इनके काफी जादा है आप देख सकते हैं, almost revenue से थोड़ा सा ही हमें कम देखने को मिलता है same कहानी आपको last year भी देखने को मिलेगी, in fact इनके expense बलकी जादा ही हो गए थे revenue से और पिछले quarter की बात करें, तो revenue जो है तो यहाँ थोड़े जादा हमें देखने को मिल रहे थे यहाँ पे 418 करोड का यहाँ पे आप देख सकते हैं EBITDA और वहीं पर आप अगर पिछले साल का compare करेंगे तो आप देखेंगे 354 मिलियन रुपीज और यह देखिए आप यहाँ पे यह तो loss में ही convert हो चुके हैं पिछले साल यहाँ से कहानी तो आपकी पूरी की पूरी loss में ही जाती होई देखने को मिल सकती है net profit की बात करें यहाँ टैक्स वगेरा यहाँ पे सारे adjust होते हुए देखने को मिलेंगे तो वो लगभग 32.5 करोड रुपीज यानि 325 मिलियन रुपीज देखने को मिलते हैं जबकि पिछ दूँ इसका main जो reason है वो आप यह समझ सकते हैं कि देखे यह जो quarter है यह हमारा December वाला quarter है और यह जो है यह September वाला quarter था यानि कि इसमें हमारे count होते हैं June जुलाई से आप count कर लीजे जुलाई हो गया August हो गया और वहाँ पे जो है तो आपका September count हो जाता है तो यह तीन महीने जो है तो एक तरीके से आप यूँ समझ सकते हैं कि गर्मी वाले summer वाले season होते हैं तो definitely यहाँ पे cold drinks वगरा का consumption काफी जादा बढ़ जाता है उसके बाद कि अगर हम बात करें तो सिर्फ seasonal basis पर यह consumption बढ़ते हैं अगर हम बात करें October, November और December की बात करें तो पूरे के पूरे seasonal हो जाते हैं यहाँ पे तो आप देख सकते हैं इनका performance एकदम seasonal और cyclic आपको देखने को मिलेगा summer की season में इनके जो है तो revenue profit बढ़ जाते हैं लेकिन winter जैसे ही यह शुरू होते हैं तो वहाँ पे इनके जो है तो आपको revenue और profit decline होते हुए देखने को मिलते हैं चलिए EPS की ब बात कर लें standalone की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस quarter में जो है तो हमें लगबग 11,344 million रुपीज का जो है तो net income देखने को मिला है पिछले quarter की बात करें तो 17,189 million रुपीज देखने को मिले थे और पिछले साल की बात करें तो वहाँ से हमें जो है तो revenue से ज़्यादा expense हमें देखने को मिले थे और यहाँ यही reason है कि यह जो है तो यहाँ पे यह loss में चले गए थे लेकिन यहाँ की अगर हम बात करें तो यहाँ भी expense बढ़ गए है और यहाँ पे stand alone basis पर company जो है तो loss हमें दिखाती हुई दिख रही है EPS की अगर हम बात करें तो देख सकते है negative में 46 पैसे का EPS है वहीं अगर हम पिछले quarter की बात करें 3.5 रुपए का almost EPS देखने को मिलेगा और पिछले साल की बात करें तो minus में 1.20 रुपीज का EPS हमें देखने को मिलता है देखे company के number की बात करें तो number जो है तो especially सबसे ज़्यादा COVID के बात से यहाँ पे impact होते हुए देखने को मिले हैं क्योंकि COVID जब आया था और अभी भी COVID के time पर ये जो cold वाली चीज़े हैं उनको काफी ज़्यादा negatively treat किया जाता है उनको थोड़ा avoid करने की कोशिश की जाती है और यही reason है कि इनके जो है तो वहाँ पे sales जो है तो कभी हमें थोड़े से down और कभी थोड़े से up देखने को मिलते हैं still summer के season में जो है तो इन्होंने एक अच्छी performance दिखाई है no doubt वहाँ revenue basis पर अगर हम देखें profit जो है तो अगर हम profit basis पर भी देखें तो profit जो है तो वहाँ पर बढ़ते हुए हमें देखने को मिले हैं company की यहाँ पर हमें monopoly देखने को मिलती है और no doubt यहाँ पर एक moat भी हमें दिखाई देता है क्योंकि अगर cold ring वगरा का देखा जाए तो consumption काफी जादा हमें देखने को मिलता है चाहे वो occasionally basis पर देखा जाए या seasonally basis पर देखा पर देखने को मिलता है और वो जो है तो वो लगभग 716 रुपए के आसपास देखने को मिलता है तो यह तीन level जो है तो मुझे लगता है entry point of view से काफी अच्छे हैं long term perspective से और अगर जिनोंने ले रखा है तो definitely इसमें hold and continue कर सकते हैं अगर आपका vision long term है और इन इन levels पर चाहें तो आप अपनी S.I.P. continue कर सकते हैं इसके अलावा अगर हम बात करें तो सिगाची के भी आज हमें number देखने को मिले थे अगर हम consolidated number की बात करें तो net profit में हमें लगबख 34 percentage का जो है तो growth देखने को मिलता है यहाँ पे y o y basis पर लेकिन quarter on quarter basis पर 3% की गिरावट देखने को मिल रही है revenue front में आप देख सकते हैं y o y basis पर growth है और quarter on quarter basis पर भी growth है जो की काफी अच्छा positive sign है यहाँ पे जो है तो आपको downfall थोड़ा सा expenses बढ़ने की वज़े से थोड़ा सा downfall देखने को मिलता है EBITDA की अगर हम बात करें तो यहाँ पे EBITDA भी आप देख सकते हैं 45% से यहाँ पे हमें जो है तो growth करते हुए देखने को मिलते हैं वहीं अगर हम margin की बात करें तो margin आप देख सकते हैं company के margin भी हमें काफी बहतर देखने को मिलते हैं लगभग 19% का margin है और यहाँ पे अगर हम पिछले साल से compare करें तो पहले 18% के थे और पिछले quarter की बात करें तो वहाँ 23% के margin हमें देखने को मिले थे P.I. Industries की बात किया जाए तो यहाँ पे इन्होंने अपने number release किये हैं साथी साथ 3 रुपए का per share as a dividend यहाँ पे announce किया हुआ है जिसकी record date जो है तो आपको 15-5 की देखने को मिलती है Net Profit की बात करें 14% का growth जो है YOY basis पर है 3% down है वहाँ पे quarter on quarter basis पर revenue front में हमें जो है तो YOY basis पर 17% की growth देखने को मिलती है और quarter on quarter basis पर flat है EBITDA की बात करें तो 8% की growth है और quarter on quarter basis पर भी 2% की growth है और margins की बात करें तो 21% का margin हमें देखने को मिलता है पिछले साल जो है तो 23% का था और पिछले quarter की बात करें तो 21% का था तो margin point of view से भी यहाँ पे quarter on quarter better performance है और YOY basis पर भी अगर हम overall बात करें तो number हमें जो है तो ठीक ठाक देखने में लग रहे हैं वहीं अगर lux industries की बात किया जाए तो net profit में 34% का growth YOY basis पर quarter on quarter basis पर जो है तो 1% का growth है revenue 13% से बढ़े हैं YOY basis पर quarter on quarter basis पर 6% से EBITDA जो है तो आपको 31% अब देखने को मिलेंगे YOY basis पर और 2% अब है quarter on quarter basis पर तो lux के number काफी अच्छे यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं margin basis पर भी आप देख सकते हैं एक अच्छा growth है तो यानि कि हर एक front में यहाँ पे लक्स के number काफी अच्छे हमें यहाँ पे जो है तो वो देखने को मिल रहे हैं Finally last में एक बार गेल के भी number हम देख लेते है quarter on quarter basis पर ही देखेंगे पैट की बात करें गेल ने भी काफी अच्छे number दिये हैं चाहे पैट, EBITDA, revenue की बात करें और हर front पे आप देख सकते हैं margin improve हुए है, profit EBITDA यहाँ पे improve हुए है, revenue आप देख सकते हैं, revenue बढ़े हैं, लगभग 19% quarter on quarter और पैट की बात करें पैट भी 14% से यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिले हैं तो I hope दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही content अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को एक like करेंगे और चैनल को subscribe करके motivate करें ताकि मैं इस तरीके का quality content आपके साथ share कर सकूँ, वीडियो कौन तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you very much